So today we are gonna talk about IDEs that you should use as a beginner programmer. अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ मैं क्लियर करना चाहूँगा, कई लोगों को आईडीज़ के बारे में कंफ्यूजन होता है कि यार ये आईडीज़ होती क्या है, वर्ड में क्यों हम कोड नहीं लिख सकते। तो आईडीज़ बेसिकली एक नोटपैड होता है जो कि हमें कोड लिखने में सहायता करता है, उसको बिल्ड करने में सहायता करता है, उसको रन करने में सहायता करता है। ये तीन चीज़ एक आईडी करता है एंड वो एक सिंपल सा एक नोटपैड होता है जिसके अंदर हम लिखते हैं। नोटपैड हमारे विंडोज़ के अंदर होता है पर उसके अंदर ऐसी फंक्शनलिटीज़ नहीं होती जैसी उसमें होती है एंड उसे हम आईडीज़ कहते हैं। आईडीज़ का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट एंड इसके बारे में अगर आपको और जानना है तो आप गूगल पे जाकर सर्च कर सकते हो। अब हम बात करते हैं हमारे सबसे चहेते और मेरे सबसे फेवरेट आईडी, या फिर कई लोग इसको टेक्स्ट एडिटर बोलाना पसंद करते हैं तो हम टेक्स्ट एडिटर भी बोल सकते हैं, जिसका नाम है Visual Studio Code. जी हाँ, जिसको हम शॉर्ट में वी एस कोड के नाम से जानते हैं। ये बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट का एक प्रोडक्ट है एंड माइक्रोसॉफ्ट ने इसको लॉन्च किया था ऑल पर्पस programming के लिए। तो आप उसके अंदर पाइथन भी चला सकते हो, उसके अंदर जावा भी चला सकते हो, उसके अंदर सी भी चला सकते हो, कोई भी चीज़ अगर आपको चलानी हो चला सकते हो, एज लॉन्ग एज तुम्हारे पास जो programming लैंग्वेज है उसका सेटअप, यानी कि जो इंटरप्रेटर होता है, पाइथन में इंटरप्रेटर यूज हम करते हैं, सी में हम जो कंपाइलर होता है वो हमारा वो यूज करते हैं, जावा के अंदर उसकी जेडीके यूज करते हैं। जब तक तुम्हारे कंप्यूटर में वो सारी चीज़ें डली हुई है तुम उसका यूज कर सकते हो एंड ये बेस्ट होता है। अगर आपका सिस्टम स्लो भी है, बहुत ज़्यादा, बहुत ही पुराना सिस्टम है you know and update नहीं कर सकते, जो है उसी से काम चलाना है, and V S code is best for you because ये बहुत ही लाइट वेट है, सौ एम बी के अंदर आ जाता है, सौ एक सौ दस एम बी तक का होगा, I don't know. Load भी नहीं देगा आपके सी पी यू को, उसके अंदर जस्ट आपको लिखना है एंड जो आप बाकी की चीज़ें आप अपने अलग से डालोगे उसका लोड आएगा। तो ये था हमारा वी एस कोड जिसको हम ऑल पर्पस वर्क के लिए यूज करते हैं एंड ये एक बेस्ट ide है अगर आप programming कर रहे हो as a beginner in 2024। तो now let's talk about our second competitor जो कि है Pycharm. जी हाँ गाइस, Pycharm की हम बात करेंगे। Pycharm के बारे में अगर आपको नहीं पता तो यार आप क्या कर रहे हो गाइस। पाइथन अगर आप जानते हो, Python programming आप कर रहे हो एंड आप Pycharm के बारे में नहीं जानते तो I don't know कि आप क्या कर रहे हो अपनी लाइफ में। बट अगर आप Pycharm के बारे में जानते होगे तो आप बहुत ज़्यादा खुश होगे, because मैं भी खुश हूँ यार, मैंने Pycharm को बहुत ज़्यादा यूज़ किया था। मैंने अर्ली स्टेज ऑफ programming में अपने Pycharm को यूज़ किया था। हाँ वो बात अलग है कि वो हैंग बहुत हो रहा था because मेरे लो एंड पावर्ड सीपीयू पे वो रन हो रहा था, that's the other story. But Pycharm एक ऐसी चीज़ है ना, अगर आप पाइथन सीखना चाहते हो ना तो आपके लिए बेस्ट है, बेस्ट पैकेज है। एंड उसके अंदर भी बहुत सारे ऑप्शंस है आपके पास, दो ऑप्शंस है मेनली। आप पेड वाला भी ले सकते हो जिसके अंदर आप और भी अच्छे अच्छे एक्सपेंसिव फीचर्स जो कहता है जेटब्रेन्स वो ले सकते हो। सेकंड is community जो कि मैं यूज़ करता हूँ, इससे हम जो बेसिक टास्क होते हैं पाइथन चलाने के या फिर जो फाइल बनाने के टास्क होते हैं एंड प्लगइन्स वगैरह, वो हम आराम से यूज़ कर सकते हैं, जो कि एक फ्री रिसोर्स है जेटब्रेन्स की तरफ से। सो जेटब्रेन्स को मैं शुक्रिया कहूँगा इस वीडियो में, बिकॉज मैंने जेटब्रेन्स के Pycharm से ही स्टार्ट किया था, वो मेरी सबसे पहली ide थी। देन मैंने वी एस कोड को लिया, उसके बाद एटम, Sublime Text एंड बहुत सारी चीज़ों के बारे में हमने देखी है। बट हाँ, Pycharm was the first IDE that I use for programming and आप भी यूज़ कर सकते हो अगर आप एक बिगिनर हो इन 2024, अगर आप पाइथन सीख रहे हो, ये आपके लिए बेस्ट होने वाली है। अब हम बढ़ते हैं हमारे थर्ड कंपेटिटर की तरह, जो कि है IntelliJ IDEA। एंड या ये जेटब्रेन्स का ही एक प्रोडक्ट है। जेटब्रेन्स के प्रोडक्ट बहुत सारे हैं, Pycharm ले लो, IntelliJ IDEA ले लो, और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, बट जो दो मेन प्रोडक्ट्स है वो यही है, IntelliJ IDEA and PyCharm। IntelliJ IDEA को हम यूज़ करते हैं for Java and Kotlin. Java की अगर हम बात करें, Java programming, JD के programming, ठीक है। अब जावा के लिए एक और भी ide आती है जो कि थोड़ी फेमस है, मैं उसके बारे में भी बता दूं। जावा के लिए एक्लिप्स नाम की ide आती है, एक्लिप्स नाम की, ठीक है, एक्लिप्स, एक्लिप्स नाम की ide आती है एंड उसके अंदर भी आप जावा का कोड लिख सकते हो, बट वो इतना ज़्यादा फैंसी नहीं लुक देता है तुम्हें, वो ऐसा स्टूडेंट की तरह लुक देता है कि यार हाँ यार तुम एक प्रॉपर ये स्टूडेंट वाली programming कर रहे हो। अगर आप IntelliJ IDEA को यूज़ करोगे तो वो थोड़ा आपको अच्छी थीम वीम ऑफर करता है, you know Pycharm की तरह लुक है, बिकॉज जेटब्रेन्स के सॉफ्टवेयर है दोनों, तो Pycharm की तरह लुक तो आने ही वाला है, बिकॉज दोनों ही एक दूसरे की रिसोर्सेज सेम ही लगेंगे, इंटरफेस सारी सेम है, जस्ट programming लैंग्वेज ही वो दोनों अलग अलग यूज़ करते हैं। Pycharm हमारा पाइथन को सपोर्ट करता है, IntelliJ IDEA हमारा Java एंड Kotlin दोनों को सपोर्ट करता है। अ, अभी लोग Kotlin को चलाने के लिए उसको यूज़ करते थे, बट Java को भी तुम चला सकते हो बिकॉज वो Java के लिए ही बनी थी पहले, एंड you know Kotlin भी Java का ही एक अपडेटेड वर्जन है, तो ये आप अपने ध्यान में रख के कर सकते हो, ठीक है। एंड जाते जाते एक और चीज़ और बताना चाहूँगा Pycharm की तरह कि यार इसके अंदर भी रिसोर्सेज ज़्यादा लगेगी, so if you have low system requirements please do not consider this, other than you can use Eclipse for Java programming. Kotlin के लिए मैं कुछ ऑप्शंस दे दूंगा, वैसे Kotlin के लिए IntelliJ IDEA is the best, but अगर आप गूगल पे सर्च करोगे और भी तो आपके पास और भी ऑप्शंस आ जाएंगे Kotlin को यूज़ करने के लिए। Now let's talk about our fifth competitor जो कि है Sublime Text 3, ठीक है। ये एक लेजेंडरी ide है, ठीक है, मुझे तो नहीं इतना ज़्यादा है वो, बट जो programmers जो 2015 से या फिर कह सकते हो 2000 के साल से programming स्टार्ट कर रहे थे, उन लोगों ने Sublime Text का बहुत यूज़ किया है, ठीक है। एंड मैंने ये सारी चीज़ें मैंने सुनी है, देखी है, बट मैं इतना ज़्यादा मैंने एक्सपीरियंस नहीं किया Sublime को टू बी ऑनेस्ट। बट हाँ, Sublime Text was a legendary text editor जो कि हमारे ऑल पर्पस programming के लिए होता था। वैसे वो उसके अंदर तुम Python, HTML, CSS, Java, JDK सब कुछ कर सकते हो। हाँ, उसको सेटअप करने में थोड़ा दिमाग चला जाता है एंड कई कई ऐसे फीचर्स नहीं है जो कि आजकल मैंडेटरी होते हैं आईडीज़ में या फिर कह सकते हो टेक्स्ट एडिटर्स में, बट उसके अंदर नहीं है आज के टाइम पर भी, बट वो एक ओ जी I D E था या फिर कह सकते हो टेक्स्ट एडिटर था। ओ जी का मतलब ओरिजिनल होता है, ठीक है। सो ये था हमारा Sublime Text, बहुत ही अच्छा है ऑल पर्पस वर्क के लिए। वी एस कोड की तरह ही है, वी एस कोड थोड़ा मॉडर्नाइज है उसको, दैट्स वाई लोग इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करते, बट जो ओ जी प्रोग्रामर्स हैं वो अभी भी सबलाइम को यूज़ करते ही है। सो अगर आप एक ओ जी प्रोग्रामर वाली वाइब लेना चाहते हो एंड फीचर्स इतना ज़्यादा दिमाग में नहीं है, दिमाग नहीं दिमाग में, देन आप Sublime Text 3 का यूज़ कर सकते हो। अब हम बात करते हैं हमारे लास्ट, लास्ट सिक्स आईडीज़ के बारे में, आईडीईज नहीं ide के बारे में, सिक्स्थ ide के बारे में, जो कि है वी एस। यार वी एस क्या होता है? वी एस माने कि Visual Studio नहीं, कोड नहीं, Visual Studio के बारे में हम बात कर रहे हैं। Visual Studio Code and Visual Studio दोनों ही माइक्रोसॉफ्ट के प्रोडक्ट्स हैं। जैसा कि हमने जेटब्रेन्स में देखा था, PyCharm एंड IntelliJ IDEA दोनों जेटब्रेन्स के थे, वैसे ही Visual Studio and Visual Studio Code Microsoft के प्रोडक्ट्स हैं। अब ये कहाँ कहाँ यूज़ होता है? वी एस कोड के बारे में तो हमने बात की कि वो ऑल पर्पस programming में यूज़ होता है। Visual Studio की बात करते हैं कि यार ये Visual Studio कहाँ पे यूज़ होता है, तो Visual Studio जो हमारा होता है वो हमारा सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में, डॉट नेट programming में एंड सी शार्प में ज़्यादा यूज़ होता है। सी शार्प यानी कि सी और हैश जो programming लैंग्वेज होती है उसमें ज़्यादा यूज़ किया जाता है उसको। एंड उसको, अ, जो Console लेवल applications होती है या फिर गेम्स की अगर हम बात कर लें, नॉर्मली जनरली हम गेम्स की बात करें बिकॉज Visual Studio को तभी ज़्यादा यूज़ किया जाता है जब हम यू-, उसको यूनिटी के साथ यूज़ कर रहे हो। यूनिटी एक गेम इंजन है, गेम इंजन के बारे में भी हम एक अलग वीडियो बनाएंगे, बट हाँ उसके साथ यूज़ किया जाता है तो हम उसका फुल पोटेंशियल निकाल सकते हैं, हम अपनी programming लैंग्वेज का भी फुल पोटेंशियल निकाल सकते हैं ये सारी चीज़ें करके। सो, ये थी आज की छः आई डी ईज़, एक सेकेंड, ये थी आज की छः I D E's. I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा एंड आप अपनी जो मनपसंद आई डी ईज़ हैं उनको चूज़ कर पाए होंगे। अगर आपको ये आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कंसिडर करिएगा लाइक करना एंड ऐसे वीडियोस और देखने के लिए subscribe to D code nine eighty five, press the bell icon to on ताकि आपको मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। एंड एक और चीज़ जाते जाते यार, अगर कोई क्वेरी हो, अगर कोई सवाल हो, अगर कोई सजेशन हो या फिर अगर कोई अच्छी बुरी बात कहनी हो, चार उंगलियां दिखा दी मैंने, तो इन चारों में से कुछ भी करना हो या फिर पांचवा विनोद लिखना हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि यार तुम्हें कोई क्वेरी है, तुम्हारे पास कोई सजेशन है या फिर तुम्हें कोई या फिर तुम्हें कोई प्रॉब्लम हुई है किसी पॉइंट पे, मैं ज़रूर रिप्लाई दूंगा आप लोगों को। एंड जब आप कमेंट करते हो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, दिल से खुशी मिलती है, इसलिए मैं आपको दिल भी दूंगा। तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना। एंड आज के इस वीडियो में इतना ही गाइस, मैं मिलूंगा आपसे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।
No way.